और कंपनीज के कैसे शेयर्स होते हैं वैसे यहाँ पे कंपनीज के टोकन्स हैं। तो आप लॉजिकल बात है, कोई भी कंपनी का शेयर्स का प्राइस कब बढ़ता है? जब कंपनी परफॉर्म करे, कंपनी बिजनेस करे, कंपनी के रेवेन्यू मॉडल है। Hey guys, welcome back to the channel. और इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं token burn की। जी हाँ, token burn क्या होता है तो, और ये इंपॉर्टेंट बहुत टॉपिक है और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है। तो आप लोग में से जो लोग you know पहले से हैं क्रिप्टो स्पेस में, उनको ऑलरेडी पता होगा कि token burn क्या है, बट इस वीडियो में मैं शॉर्ट रखूंगा और बताऊंगा कि token burn कितना इंपॉर्टेंट है। अगर स्पेशली अगर आप कोई कॉइन होल्ड करते हो और टोकन होल्ड करते हो, तो अगर वहाँ पे token burn का मैकेनिज्म है तो उसके प्राइस को ऊपर लेके जाने में कितना मदद करता है token burn. एंड ऑल्सो मेरा मानना है कि क्रिप्टो स्पेस बहुत बड़ा स्पेस है और बाकी काफ़ी लोग एवरी मंथ एंट्री मार रहे हैं। जैसे जैसे बिटकॉइन का प्राइस बढ़ रहा है, जैसे जैसे लोगों की इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है, लोग बात करें तो नए लोग क्रिप्टो स्पेस में आ रहे हैं। तो काफ़ी लोगों को पता होगा कि token burn क्या है, पर काफ़ी लोगों को नहीं पता होगा कि token burn होता क्या है और काम कैसे करता है। तो इस वीडियो में उसके बारे में बात करेंगे। रिसेंटली अभी आपने अनाउंसमेंट किया होगा बी एन बी, बाइनांस ने उन्होंने अपना अनाउंसमेंट किया है कि seventh B N B burn complete, जिसमें इन्होंने आठ लाख उनतीस हज़ार का B N B token burn कर दिया। बर्न मतलब डिस्ट्रॉय कर दिया, खत्म कर दिया। आप सोचो अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह मिलियन डॉलर का बी एन बी टोकन को उन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया। सिमिलरली आपने अनाउंसमेंट देखा होगा कुकॉइन से। सो कुकॉइन जो कंपनी है के सी एस, के सी एस इन्होंने two hundred eighty thousand K C S burn किया, डिस्ट्रॉय किया, out of out of circulation किया। नाउ ये कंपनीज ऐसा क्यों करते हैं और इसका आपके ऊपर, let's say अगर आपने कोई टोकन होल्ड किया है या या फिर आप ऐसा एक पैरामीटर रख सकते हो क्या क्या आपको ये देखना चाहिए कि आपने जो टोकन होल्ड किया है वो एक्चुअली token burn हो रहा है। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि जब token burn होने वाले होता है, जैसे डेट्स नज़दीक आती है, तब भी उसके प्राइस पे फर्क पड़ता है, क्योंकि token burn होने वाला है, प्राइस पे फर्क। आपने बिटकॉइन हाल्विंग का नाम सुना, तो जैसे जैसे बिटकॉइन के हाल्विंग होती है, जैसे कि अभी मई ट्वेंटी ट्वेंटी में बिटकॉइन की हाल्विंग सप्लाई कम हो जाएगी, तो लोग एक्साइटेड हैं क्योंकि बिटकॉइन की जो माइनिंग है, जो अभी अठारह सौ एवरी डे माइन होता है, वो नौ सौ हो जाएगा। बेसिकली सप्लाई कम हो रही है। तो यहाँ पे भी जो token burn का जो फंडा है वो सप्लाई कम करने का ही एक जरिया है, पर दोनों में बहुत फर्क है। यहाँ पे बिटकॉइन की जो माइनिंग सप्लाई कम होती है, जो एवरी एवरी फोर इयर्स में होता है, ओके। बट यहाँ पे जो टोटल सप्लाई है उसमें से रिडक्शन होता है। तो दोनों में बहुत फर्क है एक्चुअली। जो जो token burn होता है, जो कॉइन बर्न होता है, ये मेनली बर्न होता है क्योंकि ये कॉइन्स प्री माइंड होते हैं, ओके, जबकि बिटकॉइन प्री माइंड नहीं है। तो दोनों की अलग अलग महत्व है और दोनों का हालांकि प्राइस पे इंपैक्ट सिमिलर गिर सकता है, बट दोनों एकदम अलग अलग चीजें हैं, ओके। सो इसके बारे में बात करेंगे। बाय the way, कुछ ऐसे बिटकॉइंस हैं जो ऑलरेडी लॉस्ट हो चुके हैं, ओके। मेरे ख्याल से कुछ अराउंड फोर मिलियन बिटकॉइंस जो हैं ऑलरेडी लॉस्ट हो चुके हैं। तो उनको भी आप एक एक तरह के token burn ही बोल सकते हो और कॉइन बर्न ही बोल सकते हो, क्योंकि ये जो फोर मिलियन बिटकॉइंस हैं वो कभी एक्सेस होंगे ही नहीं। आप सोचो सिर्फ ट्वेंटी वन मिलियन बिटकॉइंस हैं, उसमें से four million bitcoins already burn हो चुके हैं। बेसिकली बर्न तो नहीं बोलेंगे, बट ऐसे जगह लॉस्ट हो गए जिनके पास कोई एक्सेस है ही नहीं। तो बेसिकली टोटल सप्लाई में से कम हो जाती है। तो बेसिकली अभी बी एन बी और के सी एस की बात करते हैं, और the reason ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब token burn की बात करते हो, कॉइन बर्न की बात करते हो, तो आप एक ऐसी कंपनी के टोकन के बारे में बात करते हो जो मेनली सेंट्रलाइज्ड होता है, राइट। फॉर एग्जाम्पल, और ये भी देखना बहुत जरूरी है क्योंकि मेरा स्ट्रांगली मानना है कि सेंट्रलाइज्ड कॉइन्स भी रहेंगे, डिसेंट्रलाइज्ड कॉइन्स भी रहेंगे, you know ये सारे टाइप के कॉइन्स रहेंगे, बट आपको डिसाइड करना है और आपको पहले से जानना है कि ये किस टाइप का टोकन है, सेंट्रलाइज्ड, डिसेंट्रलाइज्ड, और उनके व्हाइट पेपर में क्या लिखा है। उन you know सबसे पहली बात जब मैं देखता हूँ कि कोई टोकन में, तो देखता हूँ कि वो टोकन का प्राइस बढ़ने के चांसेस क्या है फ्यूचर में, किस तरीके से प्राइस बढ़ेगा, राइट। ऑफ कोर्स यूजर्स आएंगे, नेटवर्क का वैल्यू बढ़ेगा, कंपनी का बिजनेस बढ़ेगा, और उसके साथ साथ token burn का मैकेनिज्म है कि नहीं। तो यहाँ पे हम लोग दो कंपनी की बात कर रहे हैं, यहाँ पे बाइनांस और के सी एस की बात कर रहे हैं। तो जैसे मैंने बताया कि इन दोनों ने अभी भी रिसेंटली कॉइन बर्न किया है। तो अगर बाइनांस की बात किया जाए तो बाइनांस का जो पहला कॉइन बर्न हुआ था अक्टूबर दो हज़ार सत्रह में हुआ था, जो nine hundred eighty six thousand tokens इन्होंने बर्न किया था। वो टाइम पे रेट सिर्फ one dollar fifty two cents था, ओके। Uh, उसके बाद सेकंड कॉइन बर्न इन्होंने जनवरी दो हज़ार अठारह में किया, मतलब एवरी क्वार्टर में इन्होंने token burn किया है। और ये कब तक token burn करते रहेंगे? जब तक टोटल सप्लाई जो बी एन बी की है हंड्रेड मिलियन ना हो जाए। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो बी एन बी कॉइन की टोटल सप्लाई जो है फिलहाल यहाँ पे हंड्रेड एटी नाइन मिलियन है। तो ये हंड्रेड मिलियन सप्लाई तक ये token burn करते रहेंगे। And trust me guys, you know दो चीजें होती है। एक तो कंपनी की परफॉर्मेंस। बेसिकली जब आप किसी एक्सचेंज के टोकन इन्वेस्ट करते हो, it's like a company, okay, जैसे कि टाटा हो गया, इन्फोसिस हो गया, ये सब कंपनीज है, राइट। और कंपनीज के कैसे शेयर्स होते हैं, वैसे यहाँ पे कंपनीज के टोकन्स हैं।
तो आप लॉजिकल बात है, कोई भी कंपनी का शेयर्स का प्राइस कब बढ़ता है? जब कंपनी परफॉर्म करे, कंपनी बिजनेस करे, कंपनी के रेवेन्यू मॉडल है। आज जो एक्सचेंजेस हैं उनके अच्छे खासे रेवेन्यू मॉडल हैं। क्यों? क्योंकि वो वहाँ पे ट्रेडिंग होती है, ट्रेडिंग की फी कमाते हैं, अच्छा खासा वॉल्यूम होता है। उसके अलावा वहाँ पे आईओज होता है, इनिशियल एक्सचेंज ऑफरिंग होती है, वहाँ पे वॉल्यूम होता है, राइट। सो अलग अलग बिजनेसेस एक्सचेंजेस के पास जो बिजनेसेस हैं उनके पास अलग अलग रेवेन्यू मॉडल है और इसीलिए जो एक्सचेंजेस हैं उनके कॉइन्स की प्राइस भी बढ़ती है। फॉर एग्जांपल आपने बी एन बी का प्राइस देखा होगा कितना बढ़ गया है पिछले तीन चार महीने में, छः महीने में, because of so many reasons, right. वैसे के सी एस हो गया, उसकी कैसे प्राइस बढ़ रही है क्योंकि ये लोग भी इनिशियल एक्सचेंज ऑफरिंग कर रहे हैं। अभी इन्हों इन्होंने डेरिवेटिव एक्सचेंज लॉन्च किया। सो बेसिकली हम लोग यहाँ पे कंपनीज की बात करते हैं और कंपनीज कौन कौन से बिजनेस से रेवेन्यू जनरेट कर पा रही है उसके ऊपर डिपेंड करेगा उनके टोकन की प्राइस, क्योंकि शेयर तो है नहीं, यहाँ पे टोकन है और वो टोकन प्रॉबेबली आपने होल्ड किया है, तो आप ऐसा बोल सकते हो कि आपने you know kind of a share, right. और आपको ऑब्वियसली देखना है कि वो शेयर की प्राइस कैसे बढ़ सकती है। सो, जो token burn वाला जो कैटेगरी है, जो token burn वाला जो जो मॉडल है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ओके, तो यहाँ पे हमने बात किया कि लास्ट जो token burn था बाइनांस का, ये सेवेंथ ऑफ अप्रैल को था और eight hundred twenty nine million token burn किया है। सिमिलरली यहाँ पे के सी एस ने ऑलमोस्ट सिक्स्थ, इनका सिक्स्थ token burn था रिसेंटली। ओके, और इन्होंने भी यहाँ पे अनाउंसमेंट भी किया है कि एटलीस्ट टेन परसेंट का जो प्रॉफिट है, यहाँ पे आप देख सकते हो according to the white paper KuCoin will take ten percent of the profit of the quarter to buy back K C S. मतलब जितना भी लोग प्रॉफिट कमाते हैं ट्रेडिंग फीस से, आईओ से, एवरी क्वार्टर वो प्रॉफिट, जितना भी प्रॉफिट हुआ रहेगा उसमें से टेन परसेंट ये लोग के सी एस बाय बैक करेंगे मार्केट से और ये लोग बर्न करेंगे। ओके, सो इससे होता क्या है, जो टोटल टोकन सप्लाई है वो टोकन सप्लाई कम होने लगती है और जैसे जैसे टोकन सप्लाई कम होती है और कंपनी अच्छी बढ़ रही है तो मतलब वो जो आपके पास टोकन है वो रेयर हो रहा है, वो प्रेशियस हो रहा है। तो ये काफ़ी मैटर करता है, स्पेशली अगर आप किसी कंपनी का टोकन होल्ड कर रहे हो तो ये कैटेगरी जानना बहुत ज़रूरी है। तो नेक्स्ट टाइम आप किसी सेंट्रलाइज टोकन का ले रहे हो तो डेफिनेटली देखो कि ये token burn ऑप्शन है कि नहीं। फर्स्ट ऑफकोर्स कि उनके बिजनेस मॉडल्स क्या है, रेवेन्यू कैसे जनरेट हो रहे हैं, टोकन का प्राइस कैसे बढ़ेगा, और दूसरा चीज token burn जैसा कोई मॉडल है कि नहीं करना। यहाँ पे आप देख सकते हो बी एन बी का, every quarter we will use twenty percent of our profits to buy back B N B and destroy them until we buy buy fifty percent of all B N B, that is one hundred million. तो अलग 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 कंपनी का अलग अलग मैकेनिज्म रहता है कि कैसे वो लोग बाय बैक करेंगे, कैसे वो टो, token burn करेंगे। बट ओवरऑल token burn जो है टोकन की प्राइस में बहुत मदद करता है। कि I hope token burn आपके लिए क्लियर हो, नहीं हो तो डेफिनेटली कमेंट में डाल देना, आ, मैं आंसर करूंगा।
I try my best, but let me know. Thank you so much for watching guys. Please hit the like, share, subscribe and I'll see you next time. Take care.